नमास्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका सोगत है आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत अच्छी विकेंशी लेकर आ रहा हूं जिसका नाम है यूपी यसी यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन योगता है दोस्तों कि मास्टर डिग्री में किसी से भी हो सकता है पीचियम फीचिक्स कमिश्टी बावलाजी किसी से भी हो सकता है दोस्तों आप से एक छोटी से रूक्रेस्ट है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को सब्क्राइब लाइक और शेयर करना ना भूले चल समझ में आ जाएं गूगल पर सरकारी रिजल्ट टाइप करते हैं उसके बाद सरकारी रिजल्ट डाट काम वाले आप्शन पर क्लिक कर देते हैं जैसे ही आप इस पर क्लिक करें एक नाय बिंडो ओपन हो जाता है इसमें उपर वाले यूपी असी गियो संस्टिश वाले दोस्तों अप्लिकेशन बिगिन हुए है साथ दाथ दो हजार बीस को लास्ट डेट है सताइस दाथ दो हजार बीस तक जैनल ओवी सी वालों के लिए 200 रूपाई फीश यस्सी एस्टी के लिए निल आल कटेगरी फीमेल निसुल्क लास्ट डेट पेमेंट के सताइस दाथ दो हजार बीस तक अडमिट कार इसका जनवरी 2021 में एविलेबल होगा प्रीका प्रीका एकजाम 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 दो हजार एकजाम को मैंग एकजाम डेट की अभी कोई डेट आई नहीं है इसका नोटिपिकेशन वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों टोटल पोस्टे चालीस है केमेश्ट गुरूप सांस्टिस्ट बिग केमिकाल जियोग्राफिक्स बिड हाइड्रोग्राफिक्स कौलिफिकेशन इसमें है मास्टर डिगरी इन सांस मेंचांच्ट्र कमेंश्ट्री एपाइट कमेंश्ट्री इसमें दोस्तों मास्टर डिगरी इमंक सीकमे 66 सें होना चाहिए एजवल्मिन लिमिट है 21 मेंच़े 20 Donald 32 साल 21emie आई 1220 एक्कीस के पहले आपकी पूंट हो जाने चाहिए जो सेकंड वाले पुष्ट पे है मास्टर डिग्री जियोग्राफी एज लिमिट वहीं है मास्टर डिग्री इन कमेश्टी एज लिमिट मिन्मम एज है 21 साल मैंग्जिमा मेज है 32 दोस्तों इसमें डाकुमेंट क्या कहला है है एंड राइटिंग एलेजबल्टी आईडे प्रूफ एड़ेस प्रूफ फोटोग्राफ इसका नोटिफिकेशन दोस्तों देखते हैं यह देखिए नोटिफिकेशन डाउनलोड हो रहा है इसको आप ध्यान से देखीए गां इस नोटिफिकेशन में आपको पेपर के वारे में सलेबस कितने नमबर का आएगा कुश्चन कितने घंटे करेगा प्रीका तता फाम भरते समये किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए जिससे कि आपको फाम भरते समये गल्तिया ना हो ध्यान से देखिएगा और ध्यान से पढ़िएगा जिससे कि आपको फाम भरते समये कोई भी असुद्धा ना हो कि यह देखिए दोस्तों कहां क्या चीज भनना है उसका विवरन दिया हुआ है यह देखिए पेपर कहा है सांस्ट्रीट हेड्रोग्राफिक्स में जैनल एस्टेडी टू हावस कराएगा साव नमबर का कोश्चन आएगा शेकन पेपर जो होगा हाईड्रोग्राफिक्स का इसमें दो घंटे का तीन सो नमबर का कोश्चन यह दखिए फिर है कमिस्ट्री है है हेड्रोग्राफिक्स है जियोग्राफिक्स है जियोग्राफिक्स में तीन हावस कर रहेगा दो सो नमबर का शेकन पेपर है तीन तीन घंटे का दो सो मार्स का हेड्रोग्राफिक्स है तीन घंटे का दो सो मार्क का टोटल छैसो मार्स कर रहेगा अंगला जो है कि में तीन हावास का 200 नंबर के कोश्चन रहेगा पहला है सेकंड पेपर है तीन घंटे का 200 मास का रहेगा तीसरा पेपर है तीन घंटे का कि आपको पेपर के बारे में बताया जा रहा है कि कौन सब्जेक्ट का पेपर कितने घंटे का आप किछने मास का आएगा वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा जिससे कि आपको इसका नोटिफिकेशन सही से समझ में आ जाए कि यह देखिए दोस्तों कि यह हाइड्रोग्राफिक्स का यह सलेवस आए कि पेपर में कौन कौन से संब्दित विशाओं के कोश्चन आएगे जियोग्राफिक्स है उसका भी दिया हुआ है कि से संब्दित कोश्चन आएगे जियोग्राफिक्स के इसका पूरा विवरन इसमें दिया हुआ है अब ध्यान से पढ़िएगा जिस्या कि आपको इसकी तैयारी करने पर कोई असुद्धन नहों आसानी से आप तैयारी कर सकते हैं सकंडों करें कि कैमिकल का कमेस्टी का। है दोस्तों कमस्टी में देख लिए जिए कंए से कोश्चन आनाए कंए सलेववास हैăng कौन से हमशचन आफ्सक्ति कितना आना इसका दिया हुआ है जूग्राफिकस पास्पर्ट भी उसके बारे में भी दिया हुआ है जोग्राफिक पार्ट सेकंड जोग्राफिक पार्ट ठल्ड फिचिक्स उसके बारे में दिया हुआ है दोफ तो जब आपका सेलेक्शन हो जाएगा कुछ हैंडीकेप बालों के लिए लगाना परेगा उसके बारे में भी इत्री में बताया गया यह दोस्तों आपका में का में का पेपर डाउनलोड हो रहा है दोस्तों में का खिते नंबर का किते घंटे काएगा यह में में का विवरान दिया हुआ है आप इसको माउस के मादम से निचे करके आप पूरा इसको पहले जिएगा चलिए दोस्तों हम थोड़ा सा आपको रजिस्ट्रेशन करना बता देते हैं उसके आंगे के पिडिक्रिया आपको स्वयम करनी होगी यह देखिए दोस्तों यह में का आपको बताया जा रहा है में में जियो के लाफिक्स में क्या क्या आएगा सब इसका विवरान इसमें दिया हुआ चलिए दोस्तों रजिस्ट्रेशन करना बता रहे हैं आप इसको ध्यान से देखिएगा क्लिक यह फार ट्रे वाले आप्शन पर क्लिक कर देते हैं जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे एक नए विंडू ओपन हो जाता यह सब साइस के बारें बताया हुआ उपरवालना कंडिडेट का नाम सेकन में जेंडर में मेल फीमेल तीसे डेट आप बर्त फादर्स नेम मदर्स नेम कटेगरी कौन सी है नेशनल्टी मारीज स्टेटस कंडिडेट आप पर्सन विद विभाहित हैं कि नहीं इसके बारें बताना है नेशनल्टी में इंडिया डालना है इसमें दोस्तों विभाहित के बाद कटेगरी कौन सी है आपकी कमिल्ट की नहीं समदाए यह स्टी ओभी सी जो भी हो आप इसको आप कर सकते हैं यह स्टी ओभी सी जन्रल इडवली यह समदाए बिलोंग करते हैं यह नहीं तो नो मास्टर डिग्री लिया के बाद यह देखिए काउंट काउंसे लिया मास्टर डिग्री में क्या क्या उसके बारा में दिया हुआ उसके बाद यहां पाई आप अपना आड्रेस इस्टेट डिस्टिक फिन कोड पी अच्छे ओ नंबर फोन नंबर मोबाइल नंबर मेल आईडे अदि उसके बाद जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगी आपका रजिस्टेशन पूर्ण हो जाएगा यह देखिए दोस्तों आज हम आप पुलोग को यूपी यसी के बारें बताएं उसके बाद दोस्तों जैसे आपका रजिस्टेशन हो जाएगा सेकंड पार्ट के लिए यहां से आप रजिस् हमारा वीडियो आपको पसंद आया होता हमारे वीडियो को ये चैनल को लाइक सप्राइब और सेयर करना ना भूले चलिए दोस्तों किसी अन्य वीडियो के साथ पुनाय मुलाखात